नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं भेड़िया की Amar Prem series GURU BHOKAL PART 2। तिलिस्मी शक्तियों के बल पर एक प्राणी को असहाय बनाकर उस पर प्रहार करना कायरता है। कोबी ने बाज की तरह उसे धर दबोचा और बोला, बस शैतान की दुम, अब मैं तुझे गायब नहीं होने दूंगा। ओह, एक और चीर फाड़कर चील कौवों के भोजन के लिए फेंकूंगा तुझे। आओ आओ, अब कैसे सड़े फलों के समान टपक रहे हो। कोबी ने छाती चीरकर निकाल लिए थे उनके प्राण। कोबी ने कहा, कोबी को धोखे से बहुत मारा तुमने। व्यूहा तो आखिर आ गया तू भी भूमि पर, हरामखोर मक्कार। कोबी ने पूंछ हंटर की तरह फटकारी और बोला, तेरी तो पहले मैं खाल खींचूंगा। कोबी ने उसे पूंछ में लपेटकर उठा लिया। कोबी ने कहा, अरे भूमि से ऊपर वायु क्षेत्र में जाते ही फिर से अदृश्य हो गया, तो ये जादू था, मगर तू मुझसे नहीं बच सकता क्योंकि तू मेरी पूंछ से जकड़ा हुआ है। कोबी ने उसे अपने दोनों हाथों पर उठा लिया और बोला, ओह, फिर से अदृश्य हो रहा है, कोई परवाह नहीं, तू मेरे हाथों में ही है और ये ले आखिरी पटकी, मृत्यु की पटकी। व्यूहा के शरीर के परखच्चे उड़ा डाले थे कोबी ने। गुरुराज भाटिकी का चेहरा खिल उठा था। वह बोले, कोबी मेरा पुत्र, तू ठीक तो है ना? कोबी ने कहा, भला आपके शिष्य को क्या हो सकता है? भाटिकी ने कहा, शरीर पर कितने खाव खाए हैं और बड़ी बड़ी बातें मत कर, वो देख, वो है तेरा मसीहा। कोबी ने कहा, मेरा मसीहा? भाटिकी बोले, हाँ, उसी ने तोड़ा है व्यूह के रचे इस चक्रव्यूह को, परंतु उसे क्या हुआ? भौकाल बोला, उफ, ये पीड़ा, ये बढ़ती जा रही है। भाटिकी ने कहा, उठो पुत्र, तुम ठीक हो ना? कोबी ने कहा, अरे ये तो मूर्छित हो गया है। भाटिकी बोले, इसे तो तीव्र ज्वर है, ये घायल भी है। कोबी पुत्र, ये मुझे कोई साधारण इंसान नहीं लग रहा। इसके मुख का आभा मंडल इसके विलक्षण होने का प्रमाण है। ये तकलीफ में है, इसे वुल्फानो ले चलो। कोबी ने कहा, इसका शरीर तीव्र ज्वर में तप रहा है। भाटिकी बोले, इसे तुरंत उपचार की आवश्यकता है। कोबी ने कहा, गुरुराज, भेड़िया देवता की वो गदा कहाँ गई जिसके पीछे ये सारा हंगामा हुआ? भाटिकी बोले, मूर्ख था व्यूहा जो गदा को पाना चाहता था। यदि वो प्राप्त भी कर लेता तो भेड़िया देवता का मंत्र सिद्ध किए बिना उसे धारण नहीं कर सकता था। भाटिकी बोला, भेड़िया देवता की गदा पुनः भेड़िया देवता के पास लौट गई है। अब वो पुनः तभी तुम्हारे हाथों में प्रकट होगी जब तुम उसका आवाहन करोगे। भाटिकी को उस विलक्षण वीर योद्धा की चिंता थी। भाटिकी ने कहा, इसके सिर में हो रही असहनीय पीड़ा और तीव्र ताप अर्थात ज्वर मुझे शंकित कर रहे हैं कि इसे अत्यंत घातक मस्तिष्क ज्वर का प्रकोप है जो कि निरंतर बढ़ता जा रहा है। ये ज्वर इस महाबली के प्राणों के लिए संकट उत्पन्न कर सकता है। कोबी, ज्वर औषधियों को जल्दी पीसो। कोबी ने कहा, इसने कोबी की मदद की है गुरुराज, इसके प्राणों की रक्षा के लिए तो मैं स्वयं यमराज से भी लड़ जाऊंगा। भाटिकी शीतल जल से उसके ज्वर के तापमान को कम करने की चेष्टा कर रहे थे।
भाटिकी बोले, इसके बाजू पर यह कैसा चिन्ह है, जैसे कोई सुई चुभोई गई हो? कोबी ने कहा, गुरुराज, ये लीजिए ज्वर औषधि। भाटिकी ने कहा, इसका लेप इसके मस्तिष्क पर करने के पश्चात इसके ज्वर के उतरने की प्रतीक्षा करने से अधिक हम और कुछ नहीं कर सकते। इसको ठीक होना ही होगा। भाटिकी ने कहा, इसके शरीर पर असंख्य घाव हैं। ये व्यूहा वाली घटना के घाव नहीं हैं, क्योंकि जब मैंने इसे व्यूह में प्रवेश करते देखा था तो इसके वस्त्र कई स्थान पर फटे थे और ये पहले से ही घायल भी था। एक सप्ताह पश्चात कोबी ने कहा, गुरुराज, ये मूर्छा से बाहर आ रहा है। भौकाल ने आंखें खोल दी थी। भाटिकी बोले, ईश्वर का लाख लाख धन्यवाद। एक सप्ताह लगा तुम्हें पूर्णतः होश में आने में। एक सप्ताह से तुम्हारे विषय में जानने की उत्सुकता व इच्छा बनी हुई है। तुम कौन हो पुत्र, कहाँ से आए हो? भौकाल ने उठने की चेष्टा की। भाटिकी ने कहा, ना ना, लेटे रहो। भले ही अब तुम मस्तिष्क ज्वर से पीड़ित नहीं हो, किंतु अभी भी तुम्हें पूर्णतः स्वस्थ होने में दो तीन सप्ताह लगेंगे। तुम्हें पूर्ण रूप से विश्राम की आवश्यकता है। कोबी ने कहा, इससे पहले कि तुम कुछ कहो, मैं अपना परिचय दे दूं। मेरा नाम कोबी है। ये मेरे गुरुराज भाटिकी, मेरे माता पिता मित्र गुरु सभी कुछ गुरुराज भाटिकी हैं। भाटिकी ने कहा, और इस वक्त तुम भेड़ियों की भूमि वुल्फानो पर उपस्थित हो। गुरुराज भाटिकी के स्वर में पीड़ा को महसूस किया कोबी ने। भोकाल अपने विषय में सब कुछ बताने के साथ ही पीड़ा भरे स्वर में कह उठा, मैं अपने कर्तव्य से चूक गया गुरुराज भाटिकी, मेरे जीवन का अब कोई अर्थ नहीं रहा, मर जाने दिया होता मुझे। भाटिकी ने कहा, मैं तो तुम्हें देखते ही समझ गया था कि तुम कोई साधारण व्यक्ति नहीं हो। मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ पुत्र भौकाल कि कोबी को संकटग्रस्त देखकर तुम उसकी मदद के लिए क्यों आए थे? भौकाल ने कहा, वास्तव में कोबी ऐसी व्यूह रचना में फंस गया था जहां भूमि से स्पर्श करने पर काया दृष्टिगोचर होने लगती थी। मैं वायु में उड़ते हुए ही उन शत्रुओं का सामना कर सकता था। जब मैंने उसे संकटग्रस्त देखा तो मैं उसे अनदेखा नहीं कर सकता था। मस्तिष्क ज्वर के कारण मुझे अपने समक्ष मृत्यु दिखाई दे रही थी, किंतु संकटग्रस्त प्राणी की मदद का वो अवसर भी मैं नहीं चूक सकता था। भाटिकी ने कहा, तो फिर तुम्हें संकट में पड़े देखकर हम ये अवसर कैसे चूक जाते? भौकाल पुत्र, कोई भी नकारात्मक सोच व्यक्ति में हीन भावना का उदय करती है। हीन भावना से ग्रस्त व्यक्ति आवेश में भर उठता है और आवेश उसे आत्महत्या की ओर प्रेरित करता है। तुम्हारी व्यथा सुनकर और तुम्हारी बाजू पर सुई चुभोने का ये चिन्ह देखकर मैं समझ गया हूँ कि भयंकर षड्यंत्र के तहत तुम्हारी हत्या की चेष्टा की गई है भौकाल। तुम्हें मस्तिष्क ज्वर का शिकार बनाया गया है। भौकाल ने कहा, मुझे दुख केवल इस बात का है, स्वयं मेरी पत्नी रूपसी भी इस षड्यंत्र में शामिल है। काला चेचक ने हजारों निर्दोष नागरिकों को काल का शिकार बना दिया है। मेरी विवशता यह है कि मैं विकास नगर नहीं लौट सकता, क्योंकि मैंने ऐसी चेष्टा की तो मैं स्वयं भी उसका शिकार बन जाऊंगा, और यदि मैंने वहां जाकर शत्रुओं के सिर धड़ से अलग नहीं किए तो मेरी अंतरात्मा मुझे धिक्कारती रहेगी। अब आप ही बताएं गुरुराज कि इस दुख के साथ मैं किस प्रकार से जीवित रह पाऊंगा।
भाटिकी ने कहा, जीवन स्वयं एक युद्ध है पुत्र। इस युद्ध पर विजय प्राप्त करने के लिए हमें निरंतर मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। स्वयं को उन मुसीबतों के अंत के लिए तैयार करना पड़ता है। जब तक बाढ़ न आ जाए, बाँध बनाने को कोई नहीं सोचता। शीत हमें उष्ण वस्त्र बनाने को प्रेरित करती है तो ग्रीष्म छाया की खोज के लिए। हम स्वयं को इनमें से किसी भी संकट के सुपुर्द नहीं कर सकते। क्षणिक संकटों से उबरने के लिए उपाय करने पड़ते हैं और ऐसा तभी हो सकता है जब हम अपने विचारों से नकारात्मक सोचों को बाहर करके उनमें विजय का आत्मविश्वास भरें। और तुम्हारा आत्मविश्वास है तुरीन। भौकाल ने कहा, तुरीन? आप तुरीन के विषय में कैसे जानते हैं? उत्तर कोबी ने दिया, सप्ताह भर तुम्हारी जीवा एक ही नाम बड़बड़ाती रही मित्र भोकाल, और तुम कह रहे हो किस प्रकार जानते हो? ये देखो, तुरीन तुरीन सुनते सुनते कान पक गए। भौकाल ने कहा, ओह, क्षमा चाहता हूँ। कोबी बोला, अब शीघ्रता से फलों का ये रस ग्रहण करो और बताओ कि कौन है तुरीन। भाटिकी ने कहा, आत्मविश्वास का संबल साथ हो तो व्यक्ति बड़े बड़े समुद्र भी लाग जाता है, ऊँचे ऊँचे पहाड़ भी चढ़ जाता है। तुरीन के विषय में हमें बताओ पुत्र। भौकाल ने कहा, तुरीन मेरी पत्नी थी। भाटिकी और कौबी चौंक पड़े। थी? भौकाल ने कहा, उसकी कोख में मातृत्व का बीज पड़ चुका था, किंतु एक षड्यंत्र के पश्चात मुझे उसकी मृत्यु की सूचना प्राप्त हुई। किंतु मेरा रोम रोम आज भी उसकी उपस्थिति को हर क्षण अपने चहुं ओर महसूस करता है। भला ये कैसे संभव है कि भौकाल जीवित हो और तुरीन मर चुकी हो? भौकाल एवं तुरीन की साँसें अलग नहीं हैं गुरुराज भाटिकी। ऐसा प्रतीत होता है मानो दूर कहीं से वायु तुरीन के अगाध प्रेम की गंध लेकर मेरी नासिकाओं में प्रवेश करती है और मस्तिष्क में पहुंचकर उसे सम्मोहित करती हुई सीधे मेरे हृदय में उतर जाती है। सोचता हूँ तो अजन्मे शिशु की किलकारियाँ मेरे मनोमस्तिष्क को आज भी गुदगुदाती हैं। मैं भाव विह्वल एवं व्याकुल हो उठता हूँ। कान जैसे उसका स्वर सुनने लगते हैं, जिह्वा अनायास ही उसका नाम पुकार उठती है और मैं विषुक्तों के समान पुकार उठता हूँ, तुरीन, तुरीन, तुरीन। भाटिकी ने कहा, ओ नहीं, रोगों से दुर्बल तुम्हारा मस्तिष्क भावनाओं के आवेग का भार नहीं झेल पा रहा है। तुम विश्राम करो भोकाल, तुम विश्राम करो। भाटिकी ने कहा, मैं तुमसे वादा करता हूँ भौकाल, यदि तुम्हारी पत्नी तुरीन जीवित है तो वो संसार के किसी भी कोने में क्यों ना हो, मैं उसे अपनी यौगिक शक्तियों के बल पर खोज निकालूँगा। कोबी बोला, और ये कोबी का वादा है मित्र भौकाल, संकटों के चाहे कितने भी समुद्र लांघने पड़े, चाहे हजारों पर्वतों के सीने चीरने पड़े, यदि तुरीन है तो अपनी जान देकर भी कोबी उस स्थान से तुम्हारी तुरीन को लाएगा। भौकाल ने कहा, उफ, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जैसे जीवन पुनः मेरी रगों में दोगुनी रफ्तार से संचार कर रहा है।
कोबी बोला, अरे तुम फिर उठ गए? सुना नहीं गुरुराज भाटिके ने कहा था कि तुम्हें सख्त विश्राम की आवश्यकता है। भौकाल बोला, अधिक व निरंतर विश्राम रोग के एहसास को और बढ़ाता है मित्र कोबी। भाटिकी ने कहा, तो फिर ठीक है, जब तक मैं अपनी यौगिक साधना पूर्ण करूं तब तक तुम किसी भी व्यूह रचना को समझने, उसमें प्रवेश करने और उस व्यूह रचना को तोड़ने की कला मेरे शिष्य कोबी को सिखाओ। भौकाल बोला, आपके सम्मुख मेरी भला क्या बिसात जो मैं आपके शिष्य को सिखाऊं। भाटिकी ने कहा, वृक्ष चाहे कितना ही विराट व विशाल सही, किंतु पौधा उसके बीज की क्षमताओं के अनुसार फलता और फूलता है। किंतु यदि कोई माली चाहे तो उसकी क्षमताओं व गुणों में वृद्धि करके उसे और अधिक हरा भरा बना सकता है। तुम मेरा आशय समझ गए होंगे। भौकाल ने कहा, यदि ऐसी बात है तो मैं तैयार हूँ। कोबी बोला, तो फिर क्षणिक रुको, पहले मैं अपने गुरु के चरण स्पर्श कर लूँ। इसका तात्पर्य यह है कि मैं एक शिष्य की श्रद्धा भावना मन में लिए आपकी विद्या को ग्रहण करने के लिए तैयार हूँ गुरु भौकाल। भौकाल ने कहा, मित्र भी मित्र को सिखा सकता है। कोबी बोला, तो फिर ठीक है, तुम मित्र बनकर सिखाओ, मैं शिष्य बनकर सीखूंगा। गुरुराज भाटिकी यौगिक शक्तियों के बल पर तुरीन की खोज में जुट गए थे और भौकाल कोबी को व्यूह रचनाओं के अद्भुत संसार से परिचित करा रहा था। भौकाल ने कहा, व्यूह में बसा शिकार उस कीड़े के समान होता है जिस पर हर शिकारी की गिद्ध दृष्टि लगी होती है। सप्ताह पश्चात का वह सूर्योदय उम्मीद की रश्मियों में विश्वास की चमक लेकर आया था। भाटिकी ने कहा, पुत्र भौकाल, तुम्हारे लिए अत्यंत प्रसन्नता भरा समाचार है। कोबी बोला, गुरु भौकाल, समाचार सुनने के लिए हमें इस ठूंठ से उतरकर नदी की तेज धारा को पार कर किनारे पर पहुंचना होगा। भौकाल ने कहा, मैं तुम्हें व्यूह रचना का एक और सबक सिखा रहा था कि संकट के बीच धैर्य का कितना महत्व होता है। तीव्र धारा में ठूंठ छोड़ने पर प्रचंड धारा तुम्हें ले डूबेगी। वो देखो, राह निकल आई। कभी-कभी किनारे पर खड़े सूखे तने या वृक्ष इत्यादि नदी के जल में बहते हुए धारा के बीच आ निकलते हैं। तीव्र धारा में बहता तना।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।